सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल YCT Books में एक बार फिर से स्वागत है। प्लीज़ जो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। उसके बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लेंगे, जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंचता रहे। देखिए, मैं बता दूं कि डेली current affairs की वीडियोस प्रोवाइड होती हैं। उसी कड़ी में आज 1 मई के जितने भी मोस्ट के करंट के क्वेश्चन बनते थे सारे क्वेश्चन को कवर किया गया। मैं बता दूँ आप लोगों के लिए जानकारी के लिए कि मैं आप लोगों के लिए 100 क्वेश्चन की सीरीज़ लेकर आऊँगा पूरे मंथ का। पूरे मंथ का जो 100 लगभग लगभग 19 या 100 क्वेश्चन रहेंगे, इसमें सारे जितने भी अप्रैल के मोस्ट करंट के क्वेश्चन बने हैं सारे क्वेश्चन को इसमें कवर किया जाएगा। तो वो वीडियोस आज या कल जब भी प्रोवाइड हो आप लोगों को कर दिया जाएगा। तो चलिए मैं देर ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पे चलता हूँ। पहला क्वेश्चन क्या दिया है, हाल ही में किसके द्वारा पे लेटर सुविधा शुरू किया गया? पूछ रहा है किसके द्वारा हाल ही में पे लेटर सुविधा शुरू किया गया है। देखिए, एक इंग्लिश में नाम है पे लेटर, इसको सुविधा किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो मैं बता दूं ये अमेजन के द्वारा किया गया, अमेजन के द्वारा। अच्छा, इसमें होगा क्या? तो मैं बता दूं कि देखिए ये, अच्छा इसके मालिक की मैं थोड़ा सा पहले बता दूं, इनके मालिक कौन है? जेम्स बोसेफ है। और इसके अंदर क्या जो है पे लेटर सुविधा है, इसके अंदर क्या है? तो इसमें जो भी सामान है ना खरीदने के लिए आपको अलग से भुगतान करने के लिए, मतलब जो अतिरिक्त जो आप करते थे पे करते थे, आपके ऊपर अतिरिक्त चार्ज लगाया जाता था वो नहीं लगाया जाएगा। और इसमें यह भी चीज़ बताई गई है कि आप अगर इसके जो सामान खरीदते हैं, जो लोग मतलब इसमें अभी बहुत ज़्यादा मतलब रेगुलर कस्टमर के रूप में यहाँ पर रहे हैं, चाहे उनके पास कई प्रकार के इसके कार्ड वगैरह उपलब्ध हैं, तो उनको क्या किया जाएगा, उनको सामान जो खरीद सकते हैं और वो एक महीने बाद भी इसी सामान के पैसे को पे कर सकते हैं। और यही नहीं, इसके बाद से ये भी बताया गया कि 12 महीने के किस्त, अगर कोई आप बड़े सामान को लेते हैं, बड़े पैमाने पर सामान को लेते हैं, तो आप 12 महीने का किस्त भी यहाँ पर ले सकते हैं। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा, हाल ही में किसे आईओसी का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया? हम बात कर ले आईओसी, आईओसी मतलब इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। क्या होगा? इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, ठीक है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की बात कर रहे हैं। आईओसी का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में श्रीकांत माधव वैद्य को क्या किया गया, आईओसी का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया। अच्छा, मैंने एक ऑप्शन आप लोगों के लिए रखा है, तरुण बजाज। तरुण बजाज, अच्छा तरुण बजाज के बारे में हम जब बात करते हैं, अभी मैंने बताया था तरुण बजाज के बारे में कुछ दिन पहले ही, जो लोग मेरी पुरानी वीडियो देखेंगे उनको पता होगा। तरुण बजाज को अभी हाल ही में क्या किया गया है, अभी उनको आर्थिक मामले का सलाहकार नियुक्त किया गया है। तरुण बजाज को आर्थिक मामलों का सलाहकार नियुक्त किया गया है। रवि मित्तल मैंने बताया था, रवि मित्तल को अभी खेल मंत्रालय का सलाहकार नियुक्त किया गया, सचिव नियुक्त किया गया, ठीक है, खेल मंत्रालय का सचिव नियुक्त किया गया। श्रीकांत माधव को मैंने बताई थी, आईओसी का अभी चेयरमैन नियुक्त किया गया। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, हाल ही में किसके द्वारा हाइड्रोजन कार और बस चलाने की परियोजना का शुभारंभ किया गया? पूछ रहा है कि जो हाइड्रोजन कारें हैं और बस को चलाने की परियोजना का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तभी हाल ही में एनटीपीसी, एनटीपीसी की फुल फॉर्म की बात करें तो नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, क्या हो जाएगा? नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, ठीक है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन अर्थात एनटीपीसी के द्वारा अभी हाइड्रोजन कार व बस चलाने की बात की गई है, परियोजना का शुभारंभ किया गया। अच्छा, ये चलाई कहाँ पे जाएंगी? तो ये याद रखिएगा, ये लेह में, कहाँ पे? लेह में और दिल्ली में, याद रखिएगा, लेह में और न्यू दिल्ली में इसे चलाने की बात कही गई है। अच्छा, हम बात कर ले थोड़ी सी अब एनटीपीसी की, जब बात आई है तो एनटीपीसी को कब एस्टेब्लिश किया गया था? तो याद रखिएगा 7 नवंबर, ठीक है ना, 7 नवंबर 1975 को, 1975 को एस्टेब्लिश किया गया था एनटीपीसी को। अभी फ़िलहाल में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो याद, ये भी याद रख लीजिएगा, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और गुरदीप सिंह जो है फ़िलहाल में इसके अभी हेड बने हुए हैं, ठीक है। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया है, हाल ही में किसे सार्वजनिक उपक्रम चयन बोर्ड का प्रमुख नियुक्त किया गया है? पूछ रहा है कि हाल ही में किसे सार्वजनिक उपक्रम चयन बोर्ड का प्रमुख नियुक्त किया गया है, जिसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? राजीव कुमार हो जाएगा इसका राइट आंसर। राजीव कुमार को अभी सार्वजनिक उपक्रम एवं चयन बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अच्छा, हम बात करके इसको इंग्लिश में भी दे सकता है, तो इंग्लिश में क्या लिख के देगा? पी ई एस बी लिख के देगा। पूरा फुल फॉर्म अगर ना दे तो पी ई एस बी का पूछा जा सकता है कि चयन बोर्ड किसे नियुक्त किया गया। तो पी ई एस बी का हम पूरा फुल फॉर्म जान लेते हैं। पी मतलब पब्लिक, ई मतलब इंटरप्राइजेज, एस मतलब सिलेक्शन और बी मतलब बोर्ड। याद रखिएगा, पी मतलब पब्लिक, ई मतलब इंटरप्राइजेस, एस मतलब सिलेक्शन, बी मतलब बोर्ड। पी ई एस बी का अभी हाल ही में किस चयन बोर्ड का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? राजीव कुमार को नियुक्त किया गया है। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हाल ही में किसके द्वारा अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर विकसित किया गया? पूछ रहा है हाल ही में किसके द्वारा अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर विकसित किया गया? आईआईटी खड़गपुर के द्वारा, आईआईटी बॉम्बे के द्वारा, आईआईटी भुवनेश्वर के द्वारा, आईआईटी दिल्ली के द्वारा। मैंने कल ही एक क्वेश्चन बताया था आईआईटी के बारे में, पहले इसका राइट आंसर बता दीजिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा? आईआईटी भुवनेश्वर। आईआईटी भुवनेश्वर के द्वारा एक अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर विकसित किया गया। अच्छा, ये अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर है क्या? तो देखिए, अभी आप लोगों को पता होगा कि कई प्रकार के सैनिटाइजर आप लोगों को मार्केट में देखने को मिलते हैं, लेकिन ये अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर, अल्ट्रावायलेट मतलब इसमें यूवी रेज जो होंगी, आप लोगों को पता होगा क्या होती है, यूवी रेज जो होती हैं, अल्ट्रावायलेट जो रेज होती हैं, उसके द्वारा सैनिटाइज किया जाएगा। हालांकि अभी कई तरह के लोग मतलब ऐसे जगह हैं जिनको अभी पहले से ही अल्ट्रावायलेट किरणों के द्वारा सैनिटाइज किया जाता है, लेकिन अभी जो आईआईटी भुवनेश्वर के द्वारा बनाया गया है, एक यूवी अभी रूम बनाया गया है, टनल बनाया गया है, जिसके अंदर मेडिकल इक्विपमेंट रखे जाएंगे। जो भी डॉक्टर के सामान होते हैं, मतलब मेडिकल इक्विपमेंट्स होते हैं, कैंची वगैरह जो भी आप कह लें, ठीक है ना, तो उस सामानों को क्या क्या रखा जाएगा, एक अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजर के मतलब रूप में उसका प्रयोग किया जाएगा। उस पर अभी रेज डाली जाएगी जिससे कि तरह से वो पूरी तरह से सैनिटाइज हो जाएगा, उसके बाद से उसे पूरी तरह से उपयोग कर सकेंगे। अच्छा, मैंने एक कल क्वेश्चन बताया था परसों आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर को अभी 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 जो संस्थानों का सबसे अभी निकाला गया है कि कौन सा संस्थान पहले स्थान पे है भारत में, तो अभी आईआईटी खड़गपुर प्रथम स्थान आईआईटी खड़गपुर को सभी संस्थानों में प्राप्त हुआ है। बात करें हम, मैंने बताया था कि प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले पूरे विश्व में कौन था, तो वो कौन था, तो अभी हाल ही में न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड का जो कौन सी यूनिवर्सिटी थी आप लोगों को पता होगा, ऑकलैंड यूनिवर्सिटी। ऑकलैंड यूनिवर्सिटी को अभी हाल ही में प्रथम स्थान प्राप्त किया गया संस्थानों में, ठीक है। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया, अच्छा मैंने एक क्वेश्चन और भी बताया था कल आप लोगों को, आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी बॉम्बे के द्वारा क्या नहीं अभी किया गया था, रूहदार वेंटिलेटर लॉन्च किया गया था। रूहदार वेंटिलेटर याद रख लीजिएगा, रूहदार वेंटिलेटर लॉन्च किया गया था। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया, हाल ही में नृत्य दिवस कब मनाया गया? पूछा जा रहा है कि नृत्य दिवस कब मनाया गया है, पच्चीस अप्रैल, छब्बीस अप्रैल, अट्ठाईस अप्रैल और उनतीस अप्रैल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, उनतीस अप्रैल। उनतीस अप्रैल को हाल ही में अभी नृत्य दिवस के रूप में मनाया गया। अच्छा ये मनाया क्यों जाता है, तो नृत्य के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए, नृत्य के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए नृत्य दिवस के रूप में हम मनाते हैं। अच्छा ये मनाता कौन है, तो याद रख लीजिएगा ये यूनेस्को के द्वारा मनाया जाता है। किसके द्वारा मनाया जाता है, यूनेस्को के द्वारा मनाया जाता है। अच्छा ये किसके जन्मदिन पे मनाया जाता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो याद रखिएगा जीन जॉर्ज नावरे, याद रख लीजिएगा Jean George Navarre, Jean George Navarre के बर्थडे पे ही अभी हाल ही में जो नृत्य दिवस मनाया गया उनतीस अप्रैल को, इन्हीं के नाम पर, इन्हीं के जन्मदिन, जन्मदिन पर मनाया जाता है। अब बात करते हैं हम यूनेस्को मनाता है इसे, तो यूनेस्को के स्टेब्लिश कब किया गया था, फोर नवंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को इसको एस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है मैं बता चुका हूँ कई बार, लेकिन आप लोगों को मैं बार बार इसे बताता हूँ जिससे कि आप लोगों को ये चीज़ें याद हो जाए। पेरिस में है। चलते हैं और अंधारे ओजोले जो हैं फिलहाल में इसके अध्यक्ष बने हुए हैं। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा लॉकडाउन को बढ़ाने की घोषणा की गई है? हालांकि ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिलहाल में ये इंपॉर्टेंट बन सकता है। पूछ रहा है, ये भी पूछा जा सकता है पेपर में कि कौन से राज्य के द्वारा पहले ही निर्णय ले लिया जाता है, ठीक है, ले लिया गया था लॉकडाउन बढ़ाने के, मतलब केंद्र सरकार तो बढ़ा ही रही है, इस पर चर्चा तो कर ही रही है, लेकिन उसके पहले किसी का किसके द्वारा निर्णय ले लिया गया। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, पंजाब सरकार। पंजाब सरकार के द्वारा मैं बात करूँ तो दो हफ्ते के लिए, किसके लिए, दो हफ्ते के लिए अभी लॉकडाउन बढ़ाने की घोषणा कर दी गई। हालांकि केंद्र के द्वारा तीन मई तक किया गया है, लेकिन इसके बाद से अभी दो मई तक लॉकडाउन बढ़ाने की घोषणा कर दी गई है। अमरिंदर सिंह यहाँ पे फिलहाल में सीएम के पद पर बने हुए, इन्हीं के द्वारा ऐसा निर्णय लिया गया। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, हाल ही में ब्रिक्स की बैठक में प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? ब्रिक्स की बात कर रहा है, BRICS, B R I C S. ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट नेम है और इसका फुल फॉर्म पूछता है। बी मतलब आप लोगों को पता होगा, बी मतलब क्या हो जाएगा, ब्राजील हो जाएगा, आर मतलब हो जाएगा रसिया, आई मतलब इंडिया हो जाएगा, सी मतलब चाइना हो जाएगा, एस मतलब साउथ अफ्रीका। पहले इसका नाम ब्रिक ही था, ब्रिक।
बाद में एस जुड़ गया। एस जुड़ा जुड़ा कब, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ये 2010 में जुड़ा। साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका कब जुड़ा? 2010 में जुड़ा, तब से इसका नाम ब्रिक्स पड़ गया, ठीक है। और इसकी स्थापना आप लोगों को याद रख लीजिए, इसकी स्थापना जो हुई थी 2009 में हुई थी। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, question number nine. Question number nine क्या कह रहा है, हाल ही में किसके द्वारा किए गए सर्वेक्षण में चंद्रमा पर पहला डिजिटल भूवैज्ञानिक नक्शा जारी किया गया? पूछ रहा है कि हाल ही में किसके द्वारा जो सर्वेक्षण किया गया उसके द्वारा जो चंद्रमा का डिजिटल भूवैज्ञानिक नक्शा है वो जारी किया गया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? अमेरिका। अमेरिका के द्वारा अभी हाल ही में जो सर्वेक्षण किया गया उसमें चंद्रमा का जो भू डिजिटल जो वैज्ञानिक है उसका नक्शा जारी किया गया है। अमेरिका की बात कर लें तो फिलहाल में आप लोगों को पता है कोरोना में सबसे ज़्यादा ग्रसित जो है अभी लगभग लगभग मैं अभी प्रेजेंट की बात बात करूं, मैं एक मई की बात करूं तो लगभग लगभग यहाँ पे इकसठ हज़ार मरीज़ करीब करीब लोग की मृत्यु हो चुकी है और यहाँ पे करीब करीब ग्यारह लाख लोग संक्रमित हैं। अब हम बात करते हैं अमेरिका की, तो अमेरिका के फ़िलहाल में अभी राष्ट्रपति कौन है? डोनाल्ड ट्रंप है। मैंने बताया था अभी कल ये क्वेश्चन, अमेरिका के खिलाफ अभी कौन मतलब चुनाव में उतरने के लिए बने हुए हैं, तो इनके लिए अभी कौन है? सैंडी वेंडोर जो है अभी बने हुए थे, ठीक है। अच्छा, अमेरिका का जो कैपिटल है क्या है? वाशिंगटन डीसी, आप लोग यह भी याद रखिएगा। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया, हाल ही में किस मशहूर अभिनेता का निधन हो गया? पूछ रहा है किस मशहूर अभिनेता का हाल ही में निधन हो गया। देखिए बहुत ही ये क्वेश्चन थोड़ा सा, मैं क्वेश्चन को सोचा था पहले ही ले लूँगा, लेकिन थोड़ा सा क्वेश्चन आप लोगों को मॉर्निंग टाइम में ही आप लोग current affairs पढ़ते हैं तो थोड़ा सा अजीब लगेगा इसके लिए। अभी जो लोगों को नहीं पता होगा, काफ़ी लोगों को पता चल ही गया होगा। इरफान खान की मैंने मैं कल बात की थी और ऋषि कपूर, मैंने क्वेश्चन को दोबारा लिया इरफान खान के और ऋषि कपूर। ऋषि कपूर अभी उनतीस तारीख को मैं बात करूं तो इरफान खान की मृत्यु हो गई और ऋषि कपूर की बात कर लूं तो मैं तीस तारीख की इनकी मृत्यु हो गई। हालांकि मैं दोनों के बारे में थोड़ा सा जानकारी आप लोगों को दे दूं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इरफान खान की मैंने पहली फिल्म के बारे में कल पूछा था, इनकी पहली फिल्म कौन थी? तो सलाम सलाम बॉम्बे थी। कौन थी? सलाम बॉम्बे के नाम से इनकी पहली फिल्म थी। इरफान खान की मृत्यु कितने वर्ष की आयु में हो गई? चौवन वर्ष की आयु में होगी। मुंबई में इनकी मृत्यु हो गई, ये भी याद रख लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कोकिलाबेन अस्पताल में, कोकिलाबेन अस्पताल में इरफान खान की मृत्यु हो गई। इनकी पहली फिल्म जो थी 1988 में इनकी पहली फिल्म रिलीज हुई थी। तो इस तरह से जितने भी इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। तो इस तरह से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आप लोगों को याद रखना चाहिए। अब बात करते हैं हम ऋषि कपूर की। ऋषि कपूर की पहली फिल्म पूछी जा सकती है कि अभी ऋषि कपूर की जो पहली फिल्म थी वो कौन थी, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल्म है और आप लोग नाम इसका भी सुना भी होगा, मेरा नाम जोकर। मेरा नाम जो जोकर था इनकी पहली फिल्म थी। अभी इनके पिता अच्छा पूछा जा सकता है कि ये फिल्म में क्या रोल था, तो इनके पिता पिता के ये बचपन का रोल इसमें किए हुए थे ऋषि कपूर, इनकी पहली फिल्म इनकी थी, ठीक है। इनकी जन्म कब हुआ था, तो 1952 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे इनका जन्म हुआ था, तो इनका जन्म जो हुआ था मुंबई में इनका जन्म हुआ। हालांकि इनका मृत्यु भी जो हुआ है अभी हाल ही में वो कहाँ पे हो गया? तो अभी चेंबूर। अच्छा, इनकी जो मृत्यु हुई है, इनका मृत्यु भी मुंबई में ही हुई है, ठीक है। और इनका जो जन्म हुआ था मुंबई में हुआ था। मुंबई के कहाँ पे हुआ था? चेंबूर में हुआ था, ठीक है। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया, अगला नोट्स मैं दिया हुआ और नोट्स क्या दिया हुआ है? हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन में अमेरिकी दूत के रूप में मनीषा सिंह को नियुक्त किया। किसको नियुक्त किया है? तो अभी मनीषा सिंह को हाल ही में अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा अभी किसकी, किसमें आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन के अमेरिकी दूत के रूप में नियुक्त किया गया। तो ये इंपॉर्टेंट बन सकता है आपके लिए। चलते हैं दूसरे नोट्स पे। दूसरा नोट्स क्या दिया हुआ है? हाल ही में एच डी एफ सी बैंक ने रिलायंस कैपिटल में छः दशमलव चार तीन की हिस्सेदारी ली है। कितने प्रतिशत की हिस्सेदारी ली है? जो छः दशमलव चार तीन प्रतिशत की हिस्सेदारी ली है। अगला नोट्स क्या दिया हुआ है? हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा जगनन्ना विद्या दीवेना योजना शुरू किया गया। हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा कौन सा योजना शुरू किया गया? जगनन्ना विद्या दीवेना योजना शुरू किया गया। अच्छा, इस योजना में होगा क्या? तो इस योजना में जो भी लड़के अगर कॉलेज वगैरह की जो फीस जमा करेंगे उनके जो फीस होगी पूरी तरह से रिफंड कर दी जाएगी। तो यही चीज़ बताया गया है। पहले तो फीस जमा करना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद से जो फीस है उसकी रिफंड कर दी जाएगी। तो देखिए, जितने भी इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे आज एक मई से, मैंने सारे क्वेश्चन को इसमें कवर कर दिया। मैं बता दूं कि इसका आंसर की भी प्रोवाइड किया हुआ है। आप लोग अगर इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए current affairs की वीडियोस डेली प्रोवाइड की जाती है और पूरे मंथ का, पूरे मंथ का current affairs की वीडियोस आप लोगों को एक या दो दिन में प्रोवाइड कर दी जाएगी। मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए हिस्ट्री के भी आप लोगों के लिए एमसीक्यू क्वेश्चन का सीरीज़ कराया जा रहा है, तो आप लोग हिस्ट्री के उस क्वेश्चन को भी सीरीज़ लगा सकते हैं। आप लोगों को मैकेनिकल की भी क्लास चालू हो गई है। आप लोगों के लिए मैं बता दूँ कि हिस्ट्री के अलावा हिंदी, पॉलिटी, इन सब की क्लासेस भी बहुत ही जल्द YCT प्रोवाइड करने वाली है। तो प्लीज़ आप लोग कंटिन्यू हो जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो लोग अभी तक हमारे, मैं कहूँगा कि नोटिफिकेशन नहीं दबाए हो तो नोटिफिकेशन भी दबा लेंगे, जिससे कि आप लोगों के पास किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँचती रहे, तो आप लोगों को जानकारी हो जाए कि ये क्लासेस की वीडियोज़ प्रोवाइड कर दी गई हैं, ठीक है। तो आप लोग किसी प्रकार के YCT को अगर बुक्स को भी चाहते हैं तो YCT का ऑफिशियल साइट पर जाइए और वहाँ से बुक्स को परचेज कर सकते हैं। अदरवाइज अमेजन, फ्लिपकार्ट, आप किसी भी वेबसाइट से आप हमारी YCT books को डाउनलोड कर सकते हैं या तो फिर इसे खरीद सकते हैं। आप लोगों को ये भी बता दूं कि अगर किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप YCT का ऑफिशियल नंबर पर आप वहां पे अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं, आप लोगों को जानकारी दे दी जाएगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। Thank you दोस्तों।